अब बात कर लेते हैं Delhi से अयोध्या के बीच, या फिर अगर आप गौतम बुद्ध नगर में रहते हैं तो अगर आप अयोध्या का सफ़र करना चाहते हैं तो किस तरह से कर सकते हैं। जहाज़ के माध्यम से, ट्रेन के माध्यम से और बस के माध्यम से अयोध्या पहुंचा जा सकता है। लेकिन अब हम आ चुके हैं बस स्टेशन पे। यहाँ पर जो आनंद विहार बस टर्मिनल है, बड़ी संख्या में यहाँ पर बसें जो हैं डायरेक्ट और इनडायरेक्ट तरीके से उत्तर प्रदेश के कई इलाकों में जाती हैं। ऐसे में अयोध्या के लिए भी यहाँ पर बसें मिलेंगी। खासतौर पे इस बस स्टेशन की बात करें तो Delhi और यूपी को मिला करके अगर हम देखें, प्राइवेट और सरकारी बसों की संख्या करीब चौवन बसें जो हैं अयोध्या को कनेक्ट करती हैं। ऐसे में चाहे वो कश्मीरी गेट हो, चाहे वो आनंद विहार बस अड्डा हो या फिर प्राइवेट बसों की संख्या हो, तो उसमें करीब चौवन बसें हैं जो आपको अयोध्या तक पहुंचाती हैं। इसमें किराए की अगर हम बात करें तो Delhi में अगर हम उत्तर प्रदेश की बात करें और Delhi में खासतौर पे आनंद विहार की बात करें तो यहाँ से जो किराया है यूपीएसआरटीसी का वो करीब एक हज़ार से शुरू हो जाता है, एक हज़ार से लेकर के बारह सौ रुपये तक। लेकिन अगर प्राइवेट वेंडर्स की बात करें, जो प्राइवेट प्लेयर्स हैं जो बड़ी संख्या में बसें चलाते हैं, उनका ये किराया जो है वो छः सौ रुपये से करीब चौदह सौ रुपये तक का किराया जो है, क्योंकि छः सौ चौंतीस किलोमीटर दूर है Delhi से अयोध्या, और ऐसे में हज़ार से लेकर के चौदह सौ रुपये तक का किराया जो है वो स्लीपर कोच के लिए आपको पे करना पड़ सकता है। सिटिंग कैपेसिटी की अगर बात करें, बसों में करीब साठ की संख्या में सिटिंग कैपेसिटी होती है और उसमें अगर सीट के पर कॉस्ट की बात करें तो छह सौ रुपये कॉस्ट जो है अयोध्या तक आती है। ऐसे में बड़ी संख्या में बसों का भी परिचालन जो है अयोध्या के लिए किया जाएगा, ऐसा माना जा रहा है। लेकिन फिलहाल अगर Delhi और नोएडा की बात करें या गौतम बुद्ध नगर की बात करें और साथ में आनंद विहार बस टर्मिनल की बात करें तो टोटल मिलाकर के प्राइवेट और सरकारी चौवन बसों को चलाया जा रहा है, जिससे लोगों को अयोध्या तक पहुंचाया जा सके। फिलहाल किराया जो है वो नॉमिनल है, लेकिन अभी भी यहां पर देखेंगे पंद्रह तारीख के बाद भीड़ ज़्यादा हो जाएगी, जिससे आपके लिए ये बेहतर समय हो सकता है कि आप अपनी प्री बुकिंग जो है वो ऑनलाइन से करा के रखें, ताकि अयोध्या पहुंचने में आपको दिक्कत का सामना ना करना पड़े। वीडियो जर्नलिस्ट जगदीश चंद्र के साथ सैयद आमिर हुसैन, न्यूज़ नेशन, आनंद विहार।